भूख इतनी तेज़ लगी थी तो पलंग से उठने का मन ही नहीं कर रहा था। अब कोई भी रेसिपी बनाने में तीस मिनट तो लगता ही है, आलू को बॉयल करो, सब्जियां काटो। पर आज मैं आपके साथ कच्चे आलू की एक ऐसी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो कि मात्र एक मिनट में बन के तैयार होती है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने मीडियम साइज़ के चार आलू लिया है, उसको पानी में धो दिया है और उसके बाद हमें ग्रेटर लेना है। इस ग्रेटर से हमें अच्छे से ग्रेट करना है। तो आलू मैंने चारों ही ग्रेट कर दिया है और उसके बाद मैंने एक बाउल में इसमें डाल दिया है। और हम उसके बाद आप इसमें स्वाद अनुसार नमक डालिए और आधा चम्मच लाल मिर्ची डालिए और उसके बाद हमें इसमें अरारोट पाउडर डाल देना है तीन चम्मच। आप चाहे तो कॉर्नफ्लावर भी डाल सकते हैं। और उसके बाद हमें इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। अगर आपके पास अरारोट भी नहीं हो तो साबूदाने होते हैं, उसको आप ग्राइंड करके वो डाल सकते हैं। ये पूरा अच्छे से मिक्स हो गया है। अभी इसके ऊपर हम हरा धनिया डालेंगे। आप चाहे तो इसमें हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं। उसके बाद हम एक छोटी प्लेट लेंगे, उसमें तेल लगाएंगे। तेल लगा के हमें आलू का मिश्रण इसके ऊपर सेट करने के लिए अच्छे से रख देंगे। इससे शेप देना काफ़ी आसान होता है और उसके बाद हमें इसे डीप फ्राई करेंगे। ये तरीका उनके लिए अच्छा है जिनको गरम तेल से डर लगता है और जो नई नई कुकिंग सीख रहे हैं। तो हमें इसको डीप फ्राई करना है। तब तक हम फ्राई करेंगे जब तक गोल्डन ब्राउन कलर का नहीं होता। तो हमारा गोल्डन ब्राउन बन के बिल्कुल तैयार हो गए हैं और कटलेट बहुत ज़्यादा देखने में टेस्टी लग रहे हैं। ये आपको बहुत पसंद आएंगे। आप ये रेसिपी घर में ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। जो new है वो Subscribe ज़रूर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।